कि अज़ी दोस्तों गुड बॉर्विंग मेरा आमें तर्वीर सिंग और आप देख रहे हैं मेरा चैनल रॉयकार के रवांटी और आज देखें एक लेकर आया हूं हार जितमें की बहुत ही जबुर्दत कम काम करने जा रहे हैं अज सकते हैं कि भौकाली गारी लेकर आया है और बहुत ही भौकाली विडियो बनेगा और सारी भौकाली तमाल लगने जारे हैं एक एक शूपर प्रेंग के तो आगे आप देखेंगे सब काही स्लाइड हो गई है NFS की बोनट नंपिग हो गई प्रोजेक्टर लेंस लगेगी मैस्पिलिंग की वाइरिंग होने वादी है फ्लॉपं की आप देख सकते हैं तो ताम इसमें बहुत ही बखाली होगा और एक सर्प्राइब्स भी अपग्रेशन है जो कि मैं वीडियो के बीच में बता हूंगा तो यह जरूर देखे हैं इसके दिखाना इसके दिखाना है कि अधिकर इसका जन्मिन यह इससे रिप्लेश करेंगे हम तो उससे काम स्कार्ट हो जागा तो पूरा वीडियो लेके आएंगे क्या चलू का रहा है प्लस इधार आप देख सकते हैं इसके आमरेश भी पड़े हुआ है पीए में इसमें चार्जिंग स्लॉट भी दिया रहता है और का पोल्डर हो गया ग्लास ओल्डर हो गया मुबाइल ओल्डर हो गया और बाकी सीट कवर भी लेकी अप्ड्रेड हो रहा है वाइन ब्लैक टीम में प्लस रैपिंग भी होगी अमारे सलीब भाई लग लग चुके है तो एक बाद पूरी है नोइस आउट की डेंपिंग है है भी क्वाल्टी की गर्मियों चाहे जाड़ा कहीं से भी प्रॉब्लम नहीं आगी कोई भी सीजन में कितनी भी गर्मियों यह पिगलती नहीं है गेट में देख सकते हैं यह डबल लेयर अंदर भी इसके हमने डाली है और यह उप कवर की फिनिशिंग आप देख सकते हैं क्या खूब आ रही है इधर एंबियन लाइट काड़ी ब्रेंड की लग रही है देख सकते हैं फिटिंग आप फिटेंट टाइप है यह सीथ कवर की फिटिंग देखिए हमारे कारिगार एकदम जोरो शोरो से लगे हुए है और यह आप देख सकते हैं यह जहां स्पीकर थार में कसाता है उपर तो उस पूरे पोश्चन को हमने उतार लिया है और एक बार देखिए यह एक गेट में आपकी एमियन लाइट की फि फिटिंग आप देख सकते हैं क्या फूब आई है जहीं से भी आपको ऐसा पील नहीं हो जी आफ्टर मार्केट लगाई गई है एमियन लाइट और यही खासियत होती है कार्डी ब्रेंट की प्लस देख सकते हैं टैम पूरा ही हो रहा है जहां स्पीकर करता है वहां भी एक लुक देख सकते हैं पीछे की सीट का आया है सीट कवर का उसके बाद एक यह रैंगलर ग्रिल है यह भी फिट होने जा रही है तो सारा ही आपको पूरा वीडियो में आगे मैं दिखाऊंगा उसके बाद देख सकते हैं यह एक हैडलम भी अप्ग्रेड कर रहे हैं जो की जै उसके बाद ये प्रोजेक्टर फॉगलम की भी आप फिटिंग देख सकते हैं क्या खूब आई है कहीं कोई गयप नहीं बोनट डेंपिंग भी हम कर रहे हैं और थार में तो हाइली रिकमेंड है ये क्योंकि इसमें कोई भी इंजन कवर नहीं दिया है तो बोनट डेंपिंग बहुत ही ज़रूरत है जिससे कि आपका ये हीट रिजेक्शन काफी अच्छा बढ़ जाएगा आपका बोनट हीट नहीं होगी और एक जो रैटलिंग साउंड साथी अंदर इंजन की वो भी काफी कंट्रोल होगा तो देख सकते हैं बोनट डेंपिंग ब्योरी एंफस ब्र स्टार्ट है अंदर के कुछ कंपोनेंट्स को हम कार्बन फाइबर फिनिश देने की कोशिश कर रहे हैं तो यह रैपिंग का भी काम स्टार्ट है यह देख सकते हैं आगे गेट पे यह हमने फिनिशिंग दे दिये कार्बन फाइबर की तो आप एक देख सकते हैं और कुछ क पूरा ही upgrade कर रहे हैं है का पा सीरीज सेussen कारी की सबसे बहतरीन सीरीज होती है काप कजसा को गिए क olsun में जिसका कोई भी सानी नहीं है तो और इसका टूटर आप देख सकते हैं rise तो यह भी पूरा कापा सीरीज से साउंड अपग्रेड होगी कहीं से कोई कॉम्प्रमाइज नहीं किया जा रहा है फुल मॉडिफिकेशन और जवर्दस क्वालिटी के साथ इसकी फिटिंग आप देख सेंदे हैं यहां पे स्पीकर हम लगाएंगे और इसको भी हमने पूरा किया हूँ अंदर आप देख सकते हैं और ये देख सकते हैं ये क्रोस ओवर है वही कपा सीरीज स्पीकर का और headlamp इसमें fit किये हैं तो आईए दिखाते हैं यह आप देख सकते हैं इसका transformation क्या खूब आ रहा है blue में start होते ही है white में convert होती है genwin wrangler की है 140 watt इसकी copy भी market made label है लेकिन copy मत जाएए original product लीजे royal car care से सरिफ और एक यह armrest भी हम इसमें install करेंगे तो सारा ही काम हम बहुत जल्द आपको दिखाएंगे एक बार fit हो जाता है काम चली रहा है तो एक बार fitting हो जाती है तो हम आपके सामने आते हैं पूरा वीडियो लेकर bonnet damping मैंने आपको दिखाई चुकी है उसके बाद एक amplifier भी आप देख सकते हैं fit हुआ है और wiring देख सकते हैं पूरी ही underground हुई है यह power दे रहा है हमारे kappa series के speakers को तो काफी मेहनत के बाद हम final look लेके आ गए हैं आपके सामने और फटा-फट दिखाते हैं कि क्या हमने इसमें काम किया है पहले आप ambient light देख सकते हैं क्या खूब लगी है gate में set of 18 इसमें लगी है तो जहां से gate खुलता है bottle holder और यहां इधर आप देख सकते हैं AC vents भी मैंने आपको बताया था कि चेंज हुआ है तो पूरा ही यह Cardi brand का है तो एक इसमें खासियत यह है कि यह सारा sync आपका एक साथ कर लेगा AC vents के साथ ambient light सब एक color में और इसमें काफी options आपके पास होते हैं पूरा mobile operated है तो जो color आपको कर रहा है वो आप कर सकते हैं red इसमें हमने use किया है आप blue रख सकते हैं multi color रख सकते हैं green रख सकते हैं यह आपके उपर है कि आपको कौन सा color प्रसेंद एक बार look आप देख सकते हैं गाड़ी का क्या ही premium look आया है और क्या जबरदस्त एंबियंस लग रहा है गाड़ी का उसके बाद आते हैं फटा फट सीट कवर पे सीट कवर की fitting आप हाला कि पहले भी देख चुके हैं fitting होते हुए एक पर final look देखिए है कही कोई wrinkle आपको नजर नहीं आएगा खोजने पे भी fitting देख सकते हैं क्या खूब आई है सारे इस seat cover पे दो साल की guarantee रहती आम रेस्ट आप देख सकते हैं premium quality का आम रेस्ट है set of three है एक आगे लगा है दो पीछे और ये आप fitting देख सकते हैं headdress से लेके seat cover की wine black color में हमने लगाया है जो की गाड़ी के interior को काफी आप साथ में 70 मैट हमने दी है और जो मैंने अभी आपको थोड़े पहले components दिखाये थे यह leather finish आप देख सकते हैं क्या खूब आई है आपकी ये बड़ा एक साधा सा यहाँ पर दिया रहता है तो उसे हमने leather finish कर दिया है double sily के साथ एक दम और ये 70 मैट आप देख सकते हैं आई ये पीछे एक आपको दिखाएं पीछे की seat cover की fitting भी आप देख सकते हैं क्या खूब आई है 70 मैट साथ में आमरेट साथ देख सकते हैं इसमें charging point भी है mobile holder glass holder सारी ही चीज़े हैं तो एक premium लुक बना देता है गाड़ी को और एक steering cover हमने डाला है उसकी भी fit and finish आप देख सकते हैं क्या खूब आई है stitching से लेके सारी चीज एकदाम OEM style में fitting आप देख सकते हैं कि कुछ components पे हमने carbon finish लुक देने की कोशिश की है तो वह भी आप देख सकते हैं यह पूरा ही carbon finish लुक एक दिया है हमने gate panels पे हो गया और एक बार पात से आप ambience की भी quality देखिए fit and finish देखिए क्या खूब आई है brand record dashboard पे भी देख सकते हैं आप wrapping plus ambient light दोनों की fit and finish आप देखिए एक जो tape का car audio का console है उस पे भी हमने carbon finish देने की कोशिश की है तो carbon finish और कुछ components पे leather wrap किया हमने और यह महादेव तो हर हर महादेव एक ambience का नजार आप देख सकते हैं कि क्या खूब इसका लुक आया है उसके बाद बाकी bonot damping आप देख सकते हैं इसमें हुई है जैसे कि मैंने पहले भी बताया था rattling sounds और heat rejection काफी अच्छा हो जाता है और gate में हमने damping की है इसमें double layer plus diggy चुकि वो pack हो चुका है इसलिए एक वीडियो मैंने डाल दिया है ताकि आपको याद रख कि क्या गाम हुआ है इसमें damping का sound proofing भी damping से काफी अच्छी हो जाती है आप highway पे चल रहे हैं तो वह भी जो बाहर की sound आती है roads की वह भी cancellation काफी अच्छा हो जाता है तो damping के फाइदे बहुत हैं उसके बाद एक wrangler टाइप एक grill डाली है फुल ABS material quality इसकी बहुती सुपरियर होती है तो इसका भी एक look आप देख सकते हैं साथ में genuine wrangler की हमने head lamp भी डाली है तो इसका भी एक look देखिए और transformation देखिए blue से white क्या ही खुब्सूरत बनाता है यह indicator पर पूरा work करती है और 140 watt की है तो light का performance भी बहुत ही बहतरी है आप देख सकते हैं इंडिकेटर भी proper work कर रही है यह फटा फट वीजन दिखाते हैं आपको head lamp और projector fog lamp का यह खाली देख सकते हैं आप fog lamp जल रही है वही 3 in 1 जो अकसर में डालता हूं Lumix की vision आप देख सकते हैं क्या खूब आ रहा है यह खाली fog lamp का vision है इसे की खासियत क्या आए कि आप weather के साब से इसका color change कर सकते हैं और यह खाली fog lamp का भी रोशनी आप देख सकते हैं performance क्या ही खूब है अब इसकी हम head lamp on करते हैं head lamp जरा आए देख सकते हैं आप यह transform जो होती है बहुत ही खूबसूरत बनाता है light को और यह genuine wrangler की ही head lamp है 140 watt तो इसकी head light की रोशनी भी अपने आप में बहुत खूब है आप देख सकते हैं तो जब आप projector fog lamp, head lamp का वीजन आप देखेंगे तो एक अलग level पर वीजन आता है brightest वीजन तो यह काम हमने किया था नई थार में उमीद आपको पसंद आया होगा और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रू सब्सक्राइब करें जल्दी एन डीजन आप देखेंगे तो जविर्वड़ का तो यह